Shree Shivay नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। ऐसा लगता है कि जीवन में बहुत अधिक रोग, बीमारियाँ और दिन की शुरुआत दवाई खाकर चलती है और घर में दुर्घटना भी बार बार होती है। किसी न किसी तरह से आप जीवन में परेशान हैं तो किसी भी दिन इन सरल से उपायों को कर लेते हैं ना तो आपको निश्चित ही लाभ मिलेगा। हालाँकि शनिवार और मंगलवार के दिन यह उपाय तत्काल और जल्दी फल देने वाले होते हैं तो आप सभी इस दिव्य शनिवार के दिन इस उपाय को करते हैं तो निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। इस बार तो कई दुर्लभ सहयोग मिल रहे हैं जो अपने आप में अद्भुत है। देर न करते हुए शुरू करते हैं। पहला उपाय, दुर्घटना मुक्ति के लिए, रोग दोष कटने के लिए, ग्रह दशाएँ अब मजबूत नहीं है, किसी व्यक्ति को बार बार सभी व्यक्तियों से शत्रु बाधा होती है, सब व्यक्ति उसे परेशान करते हैं, तो एक सरल सा उपाय कर लीजिएगा। क्या लेना है ध्यान से सुनिए। एक जल का लोटा लेना और उस जल के लोटे में आप सभी को नीम की कुछ पत्तियाँ डाल देनी है। आपकी इच्छा है नीम की पत्तियाँ आप ज़्यादा डालें या कम डालें, तो नीम की पत्तियाँ डाल दी जल के लोटे में। घर से जल भर लेना है मटके परिंदे में से। उसके बाद जो है 21 बार आप सभी को उस व्यक्ति के ऊपर से उतारा कर लेना है। जिस तरह से नज़र उतारते हैं ना, ठीक उसी व्यक्ति से छोटे बड़े छोटे बच्चे से लेकर बड़े बूढ़ों तक जो है आप सभी उस व्यक्ति के ऊपर से उतारा कर लीजिए। उतारा करने के बाद उसी नीम के पेड़ के नीचे आप सभी को इसे लेकर चले जाना है, जिस पेड़ की आपने पत्तियां तोड़ी हैं। अब कई बार सवाल आते हैं, दीदी इस उपाय को सुबह से लेकर रात्रि तक कभी भी कर सकते हैं? जी हाँ, कभी भी कर सकते हैं, कोई दोष नहीं है। परंतु किसी भी पेड़ में जो है शाम को पाँच बजे बाद पानी नहीं चढ़ाया जाता, तो इस बात का ध्यान रखते हुए पाँच बजे से पहले पहले अगर आप सुबह से लेकर रात्रि जो साँझ होती है उससे पहले पहले कर लेते हैं ना, जैसे कि साँझ के टाइम से पहले पहले, तो आपके लिए ज़्यादा श्रेष्ठ रहेगा। और नीम के वृक्ष में सभी देवियों का वास माना जाता है और पवित्र पेड़ के रूप में इसे पूजा जाता है। तो आप सभी को सरल सा उपाय करना है, कुछ भी इसमें पैसा लगना नहीं है। और यह उपाय कई तरह से लाखों लोगों को लाभ दे चुका है। गुरु जी के पास लाखों पत्र आते हैं। कल तो तीज का व्रत भी है, पवित्र तीज है। आप सभी को विशेष रूप से इससे पहले दो वीडियो तीज से संबंधित उपाय के मैं दे चुकी हूँ। कृपया उनमें से कोई सरल सा उपाय अपनी विवाह की बाधाओं को दूर करने, मनचाहा प्रेम, पुत्र प्राप्ति और जो भी दबी हुई आपकी इच्छा है सभी के लिए आप कर सकते हैं। ठीक है, उन वीडियो को भी देखिए, निश्चित ही लाभ मिलेगा। यह हो गया पहला उपाय। बात कर लेते हैं दूसरे उपाय की। दूसरा उपाय है, आप सभी को क्या करना है, जो लौंग है और कपूर है वह ले लेना है। लौंग की संख्या आपकी इच्छा है आप कितनी लेना चाहते हैं, और साथ ही आप सभी को कपूर लेना है। लौंग और कपूर अपने हाथ की मुट्ठी में लेकर पूरे घर में घूम जाना है। कम से कम आप सभी ऐसा करें कि सात की संख्या में या नौ की संख्या में लौंग ले या तीन की संख्या में लौंग ले तो ज़्यादा श्रेष्ठ रहेगा। कपूर आपकी इच्छा है, आप दो ले या एक ले, कोई दिक्कत की बात नहीं। अपने हाथ की मुट्ठी में पूरे में जो है आपको लेकर अपनी मनोकामना बोलनी है और पूरे घर में घूम जाना है। इसके बाद जो आपका मिड पॉइंट है ना, अर्थात जो घर का बिल्कुल बीचों बीच का एरिया है, वहाँ पर आप सभी को किसी भी कटोरे में या किसी भी चीज़ में जो है उसे पूर्ण रूप से Shree Shivay नमस्तुभ्यम कहते हुए या भगवान के मंदिर में Shree Shivay नमस्तुभ्यम कहते हुए अपने घर के मंदिर में इसे पूर्ण रूप से जला लेना है। सुबह से लेकर रात्रि तक कभी भी इस उपाय को कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, इसका सर्वश्रेष्ठ फल आपको मिलना ही है। इसके बाद जो है आप सभी को जो जो यह धुनी सी हो जाएगी, जो लौंग और कपूर की धुनी एक तरह से हो जाएगी, इसमें पूरे घर में लेकर घूम जाना है। इससे घर में जो नकारात्मक ऊर्जा फैली हुई है, सकारात्मकता नहीं है, घर में आते ही मन उदास रहता है और जीवन में परेशानियाँ निरंतर बनी रहती है, तो सभी का अंत होते हुए आपके कार्य सब सिद्ध हो जाएँगे। सरल सा उपाय है, करके देखिएगा, निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। लौंग और कपूर के उपाय इस दिन बहुत जल्दी लाभ देने वाले होते हैं। यह बात हो गई दो उपाय की, अब बात कर लेते हैं तीसरे उपाय की। तीसरा उपाय भी बहुत सरल है। यह उपाय भी आप कभी भी किसी भी समय कर सकते हैं, कोई दोष नहीं है। इस उपाय को करने के लिए आपको मात्र एक काली मिर्च की आवश्यकता पड़ेगी और थोड़ा सा काले तिल की आवश्यकता पड़ेगी। और इस उपाय में गिन कर आपको सात लौंग लेने हैं। गिन कर रख लीजिएगा सात लौंग अलग से अपने हाथ की मुट्ठी में और एक काली जो थोड़ा सा काली मिर्च होती है एक लेनी है, सात लौंग लेनी है और काले तिल लेने हैं। अपने हाथ की मुट्ठी में रखकर पूरे घर में आपको घूम जाना है, ऐसा भाव करना है, मेरे घर से शनि दोष, राहु दोष, काल सर्प दोष, पितृ दोष और किसी भी तरह से कोई किया कराया है ये मेरे घर के सदस्य जो हमेशा भी परेशान रहते हैं, सभी की हाई टोक लगती है, वह पूर्ण रूप से नष्ट हो जाए, मेरे घर की लड़ाई झगड़ा कलेश खत्म हो जाए। इस भावना से आप सभी को पूरे घर में घूम जाने के बाद शिव मंदिर में, अब शिव मंदिर में भी लेकर चले जाना, परंतु कई बार वहाँ बैठे पुजारी जन नखरे करते हैं कि शिव मंदिर में शिवलिंग के ऊपर सफाई हो गई है, आप नहीं चढ़ाएंगे, तो आप सभी क्या करें कि शिव मंदिर की चौखट में अपनी कष्ट पीड़ा बोलते हुए महादेव को अपनी बात कहते हुए रख कर आ जाइए। संभव हो तो शिवलिंग पर चढ़ाएं, नहीं तो जो जहाँ पर आप जो चौखट है ना वहाँ पर भी इसे रखकर छोड़कर आ सकते हैं। सरल सा कार्य है, करके देखिएगा, निश्चित ही लाभ आपको लाभ मिलना है। कुछ भी समझ में ना आए ना वीडियो से संबंधित, तुरंत पूछ लीजिएगा, आपका अपना चैनल है, सभी सवालों के जवाब आप प्राप्त करेंगे। वीडियो उचित रहती हैं, उपयोगी रहती हैं तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मंत्रों का दान करते हुए, प्रभु स्मरण करते हुए नमः शिवाय ओम या Shree Shivay नमस्तुभ्यम या जय माता दी कमेंट्स के द्वारा जरूर से लिखिए। इसके अनगिनत लाभ कहे गए हैं। अब बात कर लेते हैं अन्य उपाय की। शनिवार का दिन है, आप सभी को एक तांबे का लोटा लेना है, उसके अंदर डालनी है थोड़ा सा काली तिल और डालनी है थोड़ी सी दुर्वा। लेकर चले जाना है शनिवार के दिन पीपल वृक्ष की जड़ में। वहां पर बैठकर आप सभी को Shree Shivay नमस्तुभ्यम या ओम शन शनिश्चराय नमः कहते हुए सबसे पहले एक दीपक लगाना है, जिसके अंदर काले तिल डालने हैं और यह दीपक सरसों के तेल का लगेगा और आवश्यक रूप में इसमें जो है आप सभी काले तिल डालेंगे तो अतिश्रेष्ठ रहेगा। सबसे पहले आपने जो तांबे का लोटा लिया है, उसमें आपने दुर्वा डाल रखी है और काले तिल डाल रखे हैं। वह आप सभी को मेरे कष्ट पीड़ा दूर हो और मेरी मनोकामना सिद्ध हो, ऐसा कहते हुए पीपल वृक्ष की जड़ में समर्पित कर देना है। गुरुजी कहते हैं इससे जो सभी ग्रहों की दशा विपरीत चल रही होती है ना, वह सुदृढ़ होते हुए कार्य बनते चले जाते हैं और दोष तुरंत कटते हैं। तो सरल सा कार्य है, आप सभी को करना है और यहाँ पर आप सभी को सरसों के तेल का दीपक लगा देना है। शनि दोष से मुक्ति के लिए सबसे बड़ा कार्य माना जाता है और सब कार्य की सिद्धि के लिए सहायक होता है। करके देखिएगा, निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। इस तरह से यह सरल सरल से उपाय हैं जो चलते फिरते उठते बैठते आप कर सकते हैं। साथ ही शनिवार के दिन अपने आप में सरसों के तेल का दान करना, काली वस्तुओं का दान करना, काले तिल का दान करना सर्वश्रेष्ठ कहा जाता है। और साथ ही कल हरियाली तीज भी है, माता गौरा को एक जोड़ी चूड़ी हरे रंग की या सुहाग की सामग्री जरूर से आप समर्पित करें। सुहागिन महिलाओं को भी हरे रंग की चीज़ों का दान करें। पति बच्चे आपकी ग्रह दशाएं मजबूत होंगी और परिवार समृद्ध होगा। खूब सुंदर भाव से सज संवर कर हरियाली तीज का खूब आनंद उठाइए। इससे पहले चैनल पर सभी वीडियोस आ चुकी है। आपके जीवन में कहीं ना कहीं मांगलिक दोष है, विवाह के बच्चों की अड़चन आ रही है, तो इससे सभी बाधाएं दूर हो जाएंगी और उनके वैवाहिक योग बनेंगे और पति बच्चों के भी हमेशा भाग्य खुलेंगे। तो उन दो उपायों में से कोई एक उपाय कर कर देखिएगा, निश्चित ही आपको लाभ होगा। वीडियो उपयोगी रहा हो तो Shree Shivay नमस्तुभ्यम जरूर से लिखें।